Hello everyone, a very good morning. Welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग crop production of maize and हाँ agriculture Adda247 के टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलिएगा, साथ ही साथ इंस्टा पे भी ज्वाइन कीजिएगा। एंड अगर आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके डेली 10 बजे current affairs, agriculture current affairs और उसके बाद agronomy का क्लास अटेंड करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, temperature required for optimum germination of maize. ये आपके कल का होमवर्क था कि मेज में जर्मिनेशन या अंकुरण के लिए जो इष्टतम तापमान है वो कितना चाहिए, 15 से 18, 18 से 25, 25 से 28 या 28 से 35 degree Celsius. Very good morning, good morning Yogesh, नमस्ते Yogendra, welcome to the session. Good morning Madhurima, Rashmi, Mamdua, welcome to the session. So the right answer is 25 to 28 degree Celsius. ठीक है, यहां पर जो आपका सही आंसर होगा वो ए, 15 से 18 डिग्री सेल्सियस। यार ये टेम्परेचर में इतना कंफ्यूजन क्यों होता है यार, मैं समझ में नहीं आता है। 25 से 30 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 25 to 30 degree Celsius is the ideal germination temperature for maize. Maize के जर्मिनेशन के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस। कहां से पढ़ते हो आप लोग, कहां से पढ़ते हो? इतनी बारी बोला, दो तीन ऑथेंटिक वेबसाइट भी बताए जहां से आपको पढ़ना चाहिए, कहां से पढ़ते हो आप लोग, बताना जरा। <sighs> Temperature required for proper grain filling of maize. Maize में ग्रेन फिलिंग के लिए कितने टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है? 15 से 18, 18 से 23, 25 से 26, 30 से 32। आप जाओ, आप देखो 25 से ज्यादा हो गया या नहीं हुआ। मुझे नहीं पता आप कहां से पढ़े हो ये योगेंद्र, ठीक है, किसने पढ़ाया है बताओ, मुझे नहीं पता है आप कहां से पढ़े हो। मैं आपको दिखा, हाँ I R I से तो पढ़ा है ना, तो 25 से 30 जो है आपका ऑप्टिमम टेम्परेचर है। ये बताओ temperature required for proper grain filling, C.
ठीक है, C C right answer is 30 to 32 degree Celsius. Grain filling के लिए 30 से 32 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जनरली चाहिए होता है। ठीक है, next, maize is sensitive to dash. Maize किस चीज से सेंसिटिव है? Moisture deficit, excess moisture, salinity stress या ऑल ऑफ द अबव। मैं मानता हूं कि टेम्परेचर जो है बहुत किताबों में अलग अलग दे रखा होता है, पर एक दो वेबसाइट को ही फॉलो कीजिए। ठीक है यार, जहां से पढ़े हो पढ़े हो, अब मैं क्या ही कर सकता हूँ। नहीं, हम ये नहीं कर सकते हो आप, फाइनल ईयर कंप्लीट होना जरूरी है। Maize is sensitive to dash, moisture deficit, excess moisture, salinity stress या all of the above. The right answer is all of the above. Moisture deficit नहीं होना चाहिए, वाटर लॉगिंग कंडीशन या <coughs> एक्सेस मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, और <coughs> सैलिनिटी स्ट्रेस नहीं होना चाहिए। High yielding hybrids using cytoplasmic genetic male sterility system were developed for the first time in dash. High yielding hybrids जो है मेज का जो सीएमएस सिस्टम को यूज करके डेवलप किया गया था वो, अच्छा मैंने आंसर बता दिया यहाँ पर, ठीक है चलो। So the right answer here is maize की मेज में जो है ये पहली बार डेवलप किया गया था सीएमएस सिस्टम को यूज करके यहाँ पर high high yielding hybrids. Next, recommended dose of N P two O five and K two O per hectare for composite maize. ठीक है, अब क्वेश्चन को प्लीज पढ़ के अच्छे से आंसर करना। ठीक है, N P two O five and K two O per hectare for composite maize. ठीक है, कंपोजिट मेज इफको का रिजल्ट नहीं आया दिव्यांशु, अभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। बी लगा के आओगे एग्जाम में एक बड़ा सा गोला मिलेगा। The right answer is D, that is 80 40 40। क्या करूं मैं? कंपोजिट मेज का है 80 40 40, 80 kg of N, 40 kg of P2O5, 40 kg of K2O। ठीक है, अब इसका आंसर दो। Recommended dose of Np2O5 and K2O per hectare for hybrid maize. एक ही पढ़ा होगा आप लोगों ने, 120 60 60 या डेढ़ सौ पचहत्तर पचहत्तर पढ़ा होगा आप लोगों ने, क्यों? अब आंसर दो फर्टिलाइजर का। कॉम्पोजिट हो गया, अब हाइब्रिड मेज, हाइब्रिड मेज का क्या होगा?
120 60 40, ये हाइब्रिड मेज का है। हाइब्रिड मेज का एनपीके रिक्वायरमेंट जो है वो, अ, कंपोजिट मेज के एनपीके रिक्वायरमेंट से ज्यादा होता है। अब मेरा तीसरा question, general recommended dose of N two, N P two O five and K two O per hectare for maize. Maize में एनपीके का जनरल रिक्वायरमेंट, जनरल रिकमेंडेड डोज कितना होता है? हाँ बताओ बताओ बताओ, general recommended dose, general recommended dose is आपका 150 75 75। और ध्यान रखना राइस और व्हीट में एनपीके एक ही डोज आता है, ठीक है ना, वही 120 60 60 या 120 60 40 यही आएगा, ठीक है। और व्हीट में भी वही 100 60 60 इतना ही आएगा, ठीक है, या 100 60 40 आएगा। लेकिन, अ, मेज में आपको तीन एनपीके याद रखने हैं। कंपोजिट का 80 40 40, हाइब्रिड का थोड़ा बढ़ा दीजिएगा 120, 100 और से 120 जनरली हाइब्रिड का होता है एन, और हाइब्रिड का पी और के जो है वो 60 40 होता है। जनरल रिकमेंडेशन अगर पूछेगा, अगर ये नहीं दे रखा है कि भाई हाइब्रिड है या ट्रेडिशनल वैरायटी है या कंपोजिट है क्या है, तो आपका आंसर है 150 75 75, ठीक है। अब ये आपको कहाँ मिलेगा? ये आपको टीएनयू के वेबसाइट पे मिलेगा, आईआरआई के वेबसाइट में मिलेगा, और साथ ही साथ जो एनएसआईसी का वेबसाइट है जहां पर सारे क्रॉप्स के रिसर्च के पेपर्स अपलोड होते हैं। अगर आप एक agronomy जेआरएफ एस्पिरेंट्स हो तो एनएसआईसी का साइट विजिट कीजिएगा, उसमें बहुत सारे आर्टिकल्स अपलोड होते हैं, उनको पढ़िएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपके थीसिस के लिए हेल्प मिलेगा आपको आज से 2 साल बाद, ठीक है। तो, अ, एनएसआईसी के वेबसाइट को भी आप देख सकते हो। अगर आप जनरल एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो तो आपको एनएसआईसी के वेबसाइट विजिट करने की जरूरत नहीं है, आईआरआई और टीएनयू का वेबसाइट आपके लिए काफी है। नेक्स्ट चलो, ओके नेक्स्ट सर एजीटीए की क्लास कब से चलेंगी? 28 तारीख से, ठीक है, 28 तारीख से एजीटीए के क्लासेस रिज्यूम हो रहे हैं। Seed rate of hybrid maize बताओ, seed rate of hybrid maize, hybrid से कम जनरल, जनरल रिकमेंडेशन 150 75 75 होता है, क्योंकि वहां पर हम मैक्सिमम रिकमेंडेशन देखते हैं, हम मिनिमाइज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हाइब्रिड के केस में क्योंकि प्लांट्स में स्पेसिंग ज्यादा होता है, प्लांट का पॉपुलेशन कम होता है, इसलिए नाइट्रोजन 120 पे आप रख सकते हो, फास्फोरस और पोटेशियम भी 60-40 पे रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Seed rate of hybrid maize, hybrid maize की अगर मैं बात करूं तो सीड रेट जो है that is 20 to 25 KG per hectare. So यहां पर answer is 25 KG per hectare, so C is the right answer. Male reproductive part of maize is dash, maize का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या है? सिल्क, ईयर, पैनिकल या टैसल? हाँ, फॉडर के लिए हमेशा बढ़ जाएगा, फॉडर में स्पेसिंग कम होता है, नंबर ऑफ प्लांट पॉपुलेशन ज्यादा होता है, इस चीज की, ठीक है।
Answer. So male reproductive part की अगर बात करेंगे the right answer is tassel, जिसको एक टर्मिनल रिप्रोडक्टिव फ्लावर भी कहा जाता है, जिसके क्योंकि ये एक टर्मिनल मतलब ये एक छोर पे रहता है, जबकि सिल्क जो है प्लांट के बीच में रहे, मतलब प्लांट के लोअर लोअर इंटरनोड्स पे लोअर नोड्स पे रहता है, जबकि टैसल जो है वो एक छोर पे रहता है, इसलिए इसको टर्मिनल फ्लावर या टर्मिनल इन्फ्लोरेसेंस भी कहा जाता है। ठीक है, so the right answer is tassel. Female reproductive part of maize, silk, ear, panicle, tassel. Yes, absolutely correct. The right answer is silk, जो कि फीमेल पार्ट है। Silk is nothing but basically जो आपका फीमेल पार्ट से जो स्टाइल होता है, it's a modified version of the style जो कि यहां पर पोलन को रिसीव करता है। ठीक है, डेंट कॉर्न इज डैश। भाई डेंट कॉर्न का साइंटिफिक नेम पूछा है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। जिया मेज इंडेंटाटा, सेराटिना, इंड्यूराटा या saccharata. Dent corn is dash. Dent corn is dash. देखो डेंट कॉर्न की अगर मैं बात करूं, इसका नाम डेंट कॉर्न क्यों पड़ा है? क्योंकि जब इसको सुखाते हैं ना तो इसके बीच में होता है सॉफ्ट स्टार्च। क्या होता है इसके बीच में? इसके बीच में होता है ये ये आपका लेट्स से मेज का ग्रेन है, इस मेज के ग्रेन में जो साइड्स हैं, यहां पर आपको हार्ड स्टार्च मिलेगा, यहां पर आपको हार्ड स्टार्च मिलेगा, और जो अंदर का हिस्सा है यहां पर आपको मिलेगा सॉफ्ट स्टार्च। ठीक है, तो जब इसको सुखाया जाता है, सुखाने की वजह से ये जो अंदर का सॉफ्ट स्टार्च है ये सूख जाता है, जो मॉइस्चर होता है वो लूज हो जाता है, जिसके वजह से ये बीच में से दब जाता है, डेंट जैसा अपीयरेंस हो जाता है, इसलिए इसको डेंट कॉर्न कहा जाता है। तो डेंट कॉर्न का जो साइंटिफिक नेम है ये बहुत ही क्लियर है, इंडेंटाटा। इसके साइंटिफिक नेम में भी डेंट का जो टर्म है वो मौजूद है। इसको क्या कहते हैं? इंडेंटाटा कहते हैं। सो ये इसमें क्या होता है, अगर आपको कोई पूछेगा तो इसके आउटर पोर्शन में होता है आपका हार्ड स्टार्च और बीच सेंटर में होता है यहां पर क्या चीज, सॉफ्ट स्टार्च। ठीक है, next flour corn. Flour corn मतलब ऐसा कॉर्न जिससे आटा बनता है, मक्के का आटा जिसमें से बनता है, जिया मेज इंडेंटाटा, अमाइलेसिया, सेराटिना या सैकराटा। हाँ, और इंडेंटाटा या डेंट कॉर्न जो है वो सबसे ज्यादा यूएसए में कल्टीवेट किया जाता है या प्रोडक्शन ज्यादा होता है। ठीक है, फ्लावर कॉर्न की अगर बात करेंगे जिया मेज अमाइलेसिया, तो यहां पर जो मेजर आपके कॉर्न्स होते हैं जो आटे के लिए यूज होते हैं वो जनरली किससे होते हैं, फ्लावर कॉर्न से बनते हैं, जो कि है जिया मेज अमाइलेसिया। ठीक है ना, okay, Radhe Radhe Akash. Okay next, उसके बाद पॉपकॉर्न, मैंने शॉर्ट्स बनाया था सुधांशु सर के साथ। पॉपकॉर्न क्या है भाई? पॉपकॉर्न इज जिया मेज इवर्टा। क्या है भाई? इवर्टा, ठीक है। अब होता क्या है, जब आप 170 से 180 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पे पॉपकॉर्न को डालते हो तो उसके अंदर का जो पानी है या मॉइस्चर है वो भाप बन के निकलता है, स्टीम बन के निकलता है, जिसके वजह से उसके अंदर का जो व्हाइट कलर का स्टार्च या एंडोस्पर्म होता है वो पॉप होता है, मतलब फूटता है, इसीलिए उसका नाम पॉपकॉर्न पड़ा है, ठीक है। इसीलिए पॉपकॉर्न बनाते वक्त हमेशा हम हल्के से कवर करके रखते हैं उस पतीले को, ताकि वो पॉपकॉर्न जो कॉर्न से वो बाहर ना आ जाए। जो अंदर का स्टार्च होता है वो बाहर आ जाता है। क्या होता है, जो अंदर का स्टार्च होता है वो क्या होता है, बाहर आ जाता है। एंड यही जो है यहां पर आपका पॉपकॉर्न का मेन फीचर है। बाहर आने की वजह से अंदर बाहर जो जब पॉपकॉर्न बन जाता है तो उसका जो बाहरी हिस्सा है वो व्हाइट कलर का होता है और उसके अंदर का हिस्सा जो है वो येलो कलर का होता है। मतलब सीड कोट अंदर की तरफ हो जाता है और बाहर का एंडोस्पर्म बाहर आ जाता है, ठीक है। So this is known as Zea mays everta, ठीक है। नेक्स्ट वाक्सिकॉन, आंसर वाक्सिकॉन। दस दस सेकंड का टाइमर है, बहुत ज्यादा है नहीं, ठीक है। देखो वाक्सिकॉन की अगर मैं बात करूं, the right answer is Zea mays serotina, ठीक है ना, जिया मेज सिराटिना। अब इससे ये बेसिकली इसका काम क्या है, ये वॉक्सिकॉन जो है ये कॉर्न के चारों तरफ एक वॉक्स का लेयर होता है जो मोस्टली इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज किया जाता है, वो भी पेपर और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, ठीक है। तो Zea mays serotina. Next flint corn, भाई फ्लिंट कॉर्न बताइए फटाफट, फ्लिंट कॉर्न। फ्लिंट कॉर्न की अगर बात करेंगे, this is जियामेन इंड्यू जियामेज इंड्यूराटा, और ये वो मेज है जो हम अक्सर भुट्टा जो है भुन के खाते हैं ना, ये वही मेज है। इंडिया में सबसे ज्यादा जो है वो फ्लिंट कॉर्न या प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो जो भुट्टा आप नॉर्मली खाते हो वो फ्लिंट कॉर्न है, और जो आपका हार्ड स्टार्च होता है ना वो ज्यादातर पाया जाता है, इसलिए खाते खाते जो है वो जबड़े भी दर्द करने लगते हैं, ठीक है ना। So this is known as flint corn. Next flour corn, भाई कॉर्न का जो आटा बनता है वो कैसे, किस चीज से बनता है, मतलब कौन से उसका साइंटिफिक, मैंने करा दिया ना, जियामेज अमाइलेसिया, ठीक है। या तो मैंने क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन भी सही है, रिपीट हो गया मेरे ख्याल से। स्वीट कॉर्न लिखने वाला था मैं, गलती से यहां पर फ्लावर कॉर्न रिपीट कर दिया। तो यहां पर स्वीट कॉर्न है और स्वीट कॉर्न का जो साइंटिफिक नेम है दैट इज सैकराटा, जिसमें आपको यहां पर 30% का ड्राई मैटर ऑलमोस्ट आपको शुगर मिलेगा, एंड जो आपका मॉइस्चर कंटेंट है वो भी यहां पर काफी ज्यादा होता है। इंडिया में जो मैक्सिमम है, इंडिया में आपका होता है आपका क्या चीज, फ्लिंट कॉर्न, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है, जो कि है indurata. Next, sweet corn is generally harvested when moisture content is around dash. मैं इसके पहले वाले स्लाइड पे बोलने वाला था, लेकिन मैंने आगे वाला स्लाइड देख लिया था, इसलिए मैंने बात को घुमा दिया, ठीक है। देखता हूं कितने लोगों ने आ, कितने लोग मेरे कही हुई बातों से समझ गए कि इसका आंसर कितना होगा। Sweet corn is generally harvested when moisture content is around dash. हाँ हाँ कर सकते हैं भाई, एजी स्टूडेंट एफएसएसएआई में फॉर्म भर सकते हैं। प्रतीक्षा, यूपी कैटेट आप नए बैच की बात कर रहे हो या एग्जिस्टिंग बैच के क्लासेस के बारे में बात कर रहे हो? ठीक है, सो स्वीट कॉर्न की अगर बात करूं तो स्वीट कॉर्न का जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या कहा कि 30% ड्राई मैटर होता है। अच्छा, अगर ड्राई मैटर 30% है तो बचा कितना? 70%। तो इसका मतलब 70% जो है यहां पर मॉइस्चर आपको मिलेगा, ठीक है ना। 30% ड्राई मैटर अगर है तो बचा कितना? 70%। 70% मॉइस्चर पे जो है इसको हार्वेस्ट किया जाता है। मॉइस्चर पूछा है मैंने। आ, उसके बाद कितने दिन बाद हार्वेस्ट किया जाता है स्वीट कॉर्न जो है वो जनरली कितने दिन बाद हार्वेस्ट किया जाता है? Sweet corn is generally harvested dash days after sowing under favorable conditions. Sweet corn is generally harvested dash days after sowing under favorable conditions. देखो स्वीट कॉर्न के हार्वेस्टिंग की अगर मैं बात करूं तो फिर यहां पे 70 टू 75 डेज जो है वो जनरल होता है। Very good Prachi, 70 to 75 days में जो है स्वीट कॉर्न को हार्वेस्ट कर लिया जाता है, ठीक है। और अगर बेबी कॉर्न का पूछा जाए तो बेबी कॉर्न में क्या होता है, जैसे ही आपको सिल्क दिखेगा, ठीक है ना, वैसे ही आपको हार्वेस्ट करना है, क्योंकि अगर आप सिल्क दिखने के ज्यादा टाइम तक वेट करोगे तो वो ज्यादा फाइब्रस हो जाएगा और खाने में अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। योगेश्वर, इंटरव्यू नहीं होता है, सीबीटी वन सीबीटी टू दो ही एग्जाम होता है, कोई इंटरव्यू नहीं होता है, सीधा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, that's it. Which of the following statement is incorrect about baby corn? Baby corn के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है? पहला है it is one of the richest source of phosphorus, it has higher plant population and needs higher dose of nitrogen compare to grain maize. Grain maize के तुलना में जो number of plants per hectare है वो ज्यादा होते हैं। It is harvested within one to three days of tasseling. Tasseling के एक से तीन दिन के अंदर जो है हार्वेस्ट करना चाहिए। चौथा वाला आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं बता देता हूं। Consumers prefer the creamish to light yellow colour. जो कंज्यूमर है वो क्रीमिश कलर से लेके लाइट येलो कलर के बेबी कॉर्न्स जनरली प्रीफर करते हैं। अब बताओ इसमें गलत कौन सा है?
सर मैं एमएससी एंट्रेंस का पैक ली हूं टेंथ अक्टूबर का, ठीक है, क्या दिक्कत है बताइए। ठीक है, बी बता रहे हो आप, बी और बी और सी कुछ लोग बता रहे हैं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया ना कि सिल्किंग के एक से दो दिन के अंदर हार्वेस्ट होता है, यहां पर टैसलिंग लिखा है। किसी ने सी आंसर दिया है? किसी ने नहीं दिया है मुझे लग रहा है। शिखा, शिखा और प्रशांत, मधुरिमा, ठीक है, सबने गलत कर दिया, दो तीन स्टूडेंट ने बस सही आंसर दिया है, ठीक है, बाकी सबने मेरे आंसर बताने के बाद आंसर दिया है, ठीक है। Good morning Kavita. Kernels of popcorn should be heated at dash to make popcorn. भाई पॉपकॉर्न बनाने के लिए कितने टेम्परेचर पे हीट करना पड़ता है, अब बताओ, ये तो मैंने बता दिया सबको। Come on, kernels of popcorn should be heated at dash to make popcorn. Popcorn बनाने के लिए कितने टेम्परेचर पे हीट करना पड़ता है? डी, इसलिए मैंने डी ऑप्शन बताया तो भाई मैंने डी ऑप्शन आपको बताया, अगर डी ऑप्शन नहीं भी बताया तो डी ऑप्शन यहां पर डी ऑप्शन का कोई काम ही नहीं था। The right answer is C option. C option तो दिख रहा है, मैंने तभी आपको कहा कि मैं डी ऑप्शन बता रहा हूं, सुनिए, ठीक है। चलो फिर भी अगर नहीं सुना तब भी आंसर डी है ही नहीं यहां पर, ठीक है, तब भी आप लोगों ने बी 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 कहा। भाई ये बताओ कि जो ग्रेन के लिए होता है, ग्रेन के लिए स्पेसिंग ज्यादा होता है, ठीक है, बेबी कॉर्न के लिए स्पेसिंग कम होता है। बेबी कॉर्न का प्लांट ही छोटा होता है, हमें ज्यादा बड़े प्लांट की जरूरत नहीं पड़ती है, जिसकी वजह से स्पेसिंग कम रखते हैं। स्पेसिंग कम रखेंगे तो यहां पर नंबर ऑफ प्लांट ज्यादा होगा, नंबर ऑफ प्लांट ज्यादा होगा तो नाइट्रोजन का जो यहां पर डोसेज है वो मैक्सिमम डोज की ओर रहेगा, जो जो कि हमारा जनरल डोज होता है, ठीक है। तो बी वाला कैसे कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, डी तो आंसर ही नहीं है। मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि सिल्क के एक दो सिल्किंग के एक दो दिन बाद जो है हार्वेस्ट होता है, फिर भी आप लोगों ने देखते हुए गलत किया, सुनते हुए गलत किया, ठीक है। यार योगेश्वर सुनिए योगेश्वर, पहली बात तो अभी पढ़ाई पे आप फोकस कीजिए, ठीक है। आपको अगर एग्जाम के एफएसएसआई के बारे में कुछ जानना है, बात करना है, तो आप agriculture at the rate of Adda twenty four seven dot com पे मेल कर दीजिए, अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल दीजिए, मैं आपको कल कॉन्टैक्ट कर लूंगा, ठीक है ना, आपको समझा दूंगा एग्जाम के बारे में सब कुछ, ओके। अभी agronomy का क्लास चल रहा है तो कृपया करके agronomy के क्लास में फोकस कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट, कर्नल्स ऑफ पॉपकॉर्न जो है वो 170 डिग्री सेल्सियस है, याद रखिएगा, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। Next question, waxy maize is originated in. भाई जो वॉक्सी मेज है वो कहां पर ओरिजिनेट हुआ था? ब्राजील, यूएसए, इंडिया या चाइना? देखो जरा ये कितने लोगों को पता है? ज्यादा हो सकता है, हो सकता है ना करो, जो तीनों ऑप्शन दिख रहे हैं उस, उसमें सही नहीं बता पा रहे हो, हो सकता है, हैं? ज्यादा तेज बन रहे हो।
Waxy maize is originated in dash, बताओ। India, India, India. Waxy maize originate हुआ था चाइना में, जबकि हमारा जो नॉर्मल मेज का अगर ओरिजिन पूछेगा तो आप मेक्सिको लिखिएगा, ठीक है। Next, amylopectin content of normal maize, maize में जो अमाइलोपेक्टिन कंटेंट होता है वो कितना होता है? 90%, 70%, 40% या 56%? Amylopectin content of normal maize बताओ। देखो आपके मेज में जो अमाइलोपेक्टिन का कंटेंट होता है वो जनरली 70% तक यहां पर पाया जाता है, ठीक है। क्या है? अमाइलोपेक्टिन कंटेंट ऑफ मेज, बताओ सही है या गलत है? ये तो पूरा एबीसीडी सारे आंसर आ गए भाई, ठीक है। सो ध्यान रखिएगा, मेज में जो अमाइलोपेक्टिन का कंटेंट है वो 70 टू 75% तक है और बचा जो 25 टू 35, 30% वो आपका आएगा अमाइलेज, ठीक है। याद रखिएगा सब लोग, मेज में अमाइलोपेक्टिन, अमाइलोपेक्टिन अमाइलेज, ठीक है, अमाइलोपेक्टिन अमाइलेज। अमाइलोपेक्टिन की अगर बात करेंगे तो 70 से लेके 75%, अमाइलेज की अगर बात करेंगे तो 25 से लेके 30%, ठीक है, दोनों को याद रखिएगा, clear. Next, how much area of maize comes under rabi season in India, ठीक है, ये ओवरऑल परसेंटेज है, स्टैटिस्टिकल डेटा नहीं है। नॉर्मली परसेंटेज हमेशा सेम रहता है, स्टैटिस्टिकल डेटा बहुत ज्यादा चेंज नहीं होता है, थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है हेक्टेयर्स में, मिलियन हेक्टेयर्स में, लेकिन जो परसेंटेज होता है वो ऑलमोस्ट सेम रहता है। सर यूपी कैटेट पीजी के एग्जिस्टिंग बैचेस के क्लासेस, प्रतीक्षा आप एक मेल डाल दो agriculture at the rate of Adda twenty four seven dot com पे, मैं आपका स्टडी प्लान पे क्या क्या क्लासेस हैं और कौन से क्लासेस पेंडिंग है, कब होने वाले हैं, वो सारी चीजें देख के बता दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट, अभी तो कोई नहीं है मौर्य जी, चलिए। सो मेज की अगर बात करेंगे तो यहां पर ऑलमोस्ट 15% जो है वो रबी सीजन में होता है एंड मोस्टली बिहार में होता है। Very good, absolutely correct Yogendra Nayan, बहुत सही, ठीक है। 15% होता है और ये कहां होता है? बिहार में होता है। बाकी जगह पे ना मोस्टली जो है खरीफ में ग्रो किया जाता है और मेज एक ऐसा सीरियल क्रॉप है जिसको आप एक्चुअली रबी, जायद, खरीफ तीनों सीजन में ग्रो कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Next, which group of maize is called snake food? इनमें से कौन सा जो मेज है जिसको स्नेक फूड कहा जाता है? आंसर, आंसर प्लीज।
आंसर देखो यहां पर अगर बात करेंगे तो the right answer is C, that is everta, जो कि बेसिकली पॉपकॉर्न को कहा जाता है। अच्छा, क्या आपको पता है कि एक स्नेक है जिसका नाम कॉर्न स्नेक है? कॉर्न स्नेक नाम का एक स्नेक भी है। अब इसका नाम सुनकर लग रहा होगा कि भाई ये कौन खाता होगा, ठीक है। अब बेसिकली क्या है ना कि ये मेज के फील्ड में रहते हैं, ठीक है ना, और मोस्टली जहां पर पॉपकॉर्न ग्रो किया जाता है उस फील्ड में ये ज्यादातर पाए जाते हैं। लेकिन इनका जो मेन भोजन होता है ना वो होते हैं रोडेंट्स, ठीक है, इनका जो मेन भोजन होता है। अब ये सब चीजें मैंने शायद पहले आपको नहीं पढ़ाया होगा, कुछ कुछ नए क्वेश्चन भी हैं, तो जो जो चीजें मान लीजिए मैंने पेड बैच में या नहीं कराया है या फिर कभी पहले नहीं कराया है वो भी मैं अभी ऐड करते जा रहा हूँ, ताकि ऑब्वियसली आप लोगों को यहाँ पर लास्ट मोमेंट में ये ना हो कि हमें इस चीज के बारे में नहीं पता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, grain and straw yield of maize. भाई ये ये तो फिर कितने लास्ट क्लास का एक कैलकुलेशन था, किसी ने किया? दो कैलकुलेशन हो गए। कल इकोनॉमिक्स करेंगे, ध्यान रखना, ठीक है, क्लास मत मिस मत करना, हर सैटरडे को इकोनॉमिक्स करेंगे। अब सीड रेट ऑफ विंटर, दो दो कैलकुलेशन हो गए, स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, मंडे को जो है सॉल्व करेंगे हम लोग क्लास स्टार्ट होने से पहले। Seed rate of winter maize, winter maize का सीड रेट बताइए कि कितना होगा, सॉरी सीड रेट कितना होगा नहीं पूछा है, ये पूछा है कि सीड रेट जो है विंटर मेज का कितना होगा in comparison to rainy season, मतलब खरीफ सीजन के मेज से विंटर मेज का जो सीड रेट है वो कितना परसेंट ज्यादा है। मैंने आपको पहले भी कहा था जब भी आप रबी सीजन में सोइंग करोगे जनरली हम थोड़ा सा सीड रेट ज्यादा रखते हैं। इसका रीजन भी मैंने बताया था, देखो जरा कितने लोगों को याद है। प्रियदर्शिनी लिख लीजिए agriculture at the rate of adda twenty four seven dot com, क्योंकि पेड़ में थ्योरी है, सब लोग सो जाते हो, यहाँ एमसीक्यू है इसलिए मजा आता है। रोडेंट्स मतलब यही चूहे वगैरह। भाई रबी सीजन में सीड रेट ज्यादा क्यों होता है? एनीवन? बताया था मैंने और यही यूट्यूब पे ही बताया है, संकल्प के क्लास में ही बताया है कि रबी सीजन में जो सीड रेट है वो जनरली हायर साइड पे क्यों होता है। Answer please. Seed rate of winter maize is dash higher than rainy season maize. अब चलो फिर पहले ये आंसर देख लो। So the right answer here is 30 to 40% generally, ठीक है, 30 से 40% होना चाहिए, ठीक है, 20 से 30% आपने पढ़ा होगा, ठीक है, आ, मैं मना नहीं कर रहा हूं, ठीक है, बट चलो मैंने तो यहाँ पे 30-40% दे रखा है बेस्ड ऑन एनआईसी का डेटा और आईआरआई का डेटा। हाँ, जर्मिनेशन कम होता है, एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है। सो यहाँ पर जो जर्मिनेशन है वो आपका यहाँ पर कम होगा, ठीक है। और रही बात एग्जाम की, देखो एग्जाम में 20 30 और 30 40 कभी भी साथ नहीं आएगा। क्यों साथ नहीं आएगा? क्योंकि ये दोनों ही बहुत सारे जगह पे दिए हुए हैं। इवन आप अगर टीएनयू के वेबसाइट पे जाओगे और आईआरआई के वेबसाइट पे जाओगे तो दो अलग-अलग जगह पे दो अलग-अलग डेटा दे रखे हैं सेम वेबसाइट पे, ठीक है ना। ओके, सो ये दोनों साथ में नहीं आएगा। बाकी आप लोग अगर 20 टू 30 पढ़े हो तो आप गलत नहीं पढ़े हो, ठीक है। तो विंटर मेज में क्या होता है कि ऑलमोस्ट हम मान लीजिए 30 टू 35% तक जो है इंक्रीज करते हैं सीड रेट, ताकि जो सीड जर्मिनेट नहीं होते हैं उनका प्लांट पॉपुलेशन हम बाद में मेंटेन कर सके, ठीक है। चलो नेक्स्ट, ये वाला मैं आप ये वाला देखो, ऐसे जो मतलब क्या बोलते हैं, जो एक्चुअल रीजन है कि हाँ भाई कंफ्यूजन है बहुत सारे जगह पे है, एक्चुअली कंफ्यूजन नहीं है, वो पता है क्या होता है, जगह जगह के हिसाब से ना सीड रेट थोड़ा बदलता है, जिसकी वजह से डेटा में चेंजेस आते हैं। तो यहां पर जैसे आपने बोला 20 30, मैंने लिख रखा है 30 40, ठीक है। अब ऐसे जगह पे मैं गुस्सा नहीं होऊंगा, लेकिन जहां पर बहुत क्लियर है कि एक चीज ऑलरेडी स्टैटिस्टिक्स दे रखा है प्रॉपर, वहां जब गलती करते हो तब गलत है। अप्रोक्सली अगर याद रखोगे, अगर एक, एक याद रखना है तो 30% याद रखना, एग्जाम में 30% के आसपास जो भी ऑप्शन होगा वो लगाना, दोनों कभी नहीं होगा। मैं बहुत ज्यादा क्लोज ऑप्शन देता हूं आपको कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में, इतना मैं हमेशा कहता हूं, ठीक है, एग्जाम में इतने क्लोज ऑप्शन नहीं आते हैं until and unless you are preparing for JRF, ठीक है। इवन स्टेट एमएससी एंट्रेंस में भी इतने क्लोज ऑप्शन नहीं आते हैं, ठीक है। सो या तो 20-30 होगा या तो 30-40 होगा, दोनों में से जो भी ऑप्शन में होगा वो आप चूज कर सकते हो। ऑन एन एवरेज अगर देखोगे, अगर कोई एक नंबर आएगा एग्जाम में तो 30% जनरली आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट, हाँ दोनों सी भी मिलेगा, <laughs> yes. If only 3 irrigations are available, क्या टाइम हो गया, चलो ठीक है, ये आपका होमवर्क है भाई, ठीक है, कि अगर 3 इरिगेशन अवेलेबल है तो मेज के कौन से स्टेज में आपको इरिगेट करना चाहिए। अच्छा, क्लास खत्म होने से पहले ना एक चीज, अ, यहां पर मैं बताना चाहूंगा, संडे को ना कुछ करेंगे, ठीक है। अब मैंने अभी डिसाइड कर लिया कि संडे को कुछ करेंगे, क्या करेंगे अब मैं सोचूंगा, ठीक है। जो इतनी सारी गलतियां हो रही हैं क्यों हो रही है, यही है ना कि 10 लोग पढ़ाते हैं लेकिन, लेकिन आपको यही नहीं पता कि 10 लोग कहां से पढ़ा रहे हैं। कैसे यकीन करोगे कि भाई संदीप सर सही हैं या कोई एक्स वाई जेड सही है या कोई दूसरा सही है? कैसे यकीन करोगे कि भाई ये बंदा सही बता रहा है, ये बंदा एक ऑथेंटिक सोर्स से पढ़ा रहा है? क्योंकि हम साइंटिस्ट तो है नहीं कि आपको रिसर्च करके पढ़ाएंगे, राइट? ओके, तो ऑब्वियसली हमारे भी रेफरेंसेस है कि हम कहीं ना कहीं से जो है आपको एक ऑथेंटिक सोर्स से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज पे कुछ करते हैं, ठीक है। मुझे आज और कल का सोचने का टाइम दो, संडे को जो है कुछ करते हैं। संडे इसलिए क्योंकि संडे को थोड़ा स्पेशल दिन है, इसलिए संडे को कुछ करेंगे, ठीक है। आ, जो भी होगा मैं बताऊंगा, डिसाइड करके बताऊंगा, ठीक है। होल वीक का रिवीजन या क्या करेंगे, नहीं रिवीजन तो नहीं करेंगे क्योंकि मुझे पता है संडे को मेरे पास इतना टाइम होगा नहीं कि मैं होल वीक का रिवीजन करा सकूं। मैं सो uh, बेसिकली मैं ऐसा करना चाहता हूं कि either I will be providing you some kind of content जहां पर आपको ऑथेंटिसिटी का पता हो, जहां पर आपको कहां, जैसे पता है क्या है, मैंने अभी रिसेंटली ना एफएसएसएआई का एग्जाम हुआ जिसमें 25 में से 25 क्वेश्चन में से 25 से 25 क्वेश्चन मैंने पेड और वाईटी दोनों पे करा रखे थे, ठीक है। जिसने मेरे पेड क्लास और वाईटी क्लास अटेंड किया होगा उस उसका 25 से 24 भी नहीं हुआ होगा, 25 से 25 हुआ हुआ होगा, ठीक है। जब बच्चों ने पूछा कि सोर्स कहां से है तो मैंने उनको उन 25 क्वेश्चंस का सोर्स भी दिया था कि यहां पर आपको पढ़, यहां से आपको पढ़ना है, ठीक है ना। तो मैंने उनको प्रॉपर सोर्स के साथ दिया था आंसर की, ठीक है ना, कि भाई ये रहा आपका आंसर की, यहां से आप पढ़ सकते हो। उनको जो पीडीएफ मिला था उसमें उनका सोर्स का लिंक था, वो लिंक ओपन करके प्रॉपरली देख सकते हैं, जी हाँ this is an authentic source. तो मैं उस टाइप का कुछ सोच रहा हूं कि agronomy के लिए हम करें, ताकि ये जो लास्ट दो महीने हैं आपके एग्जाम से पहले, AFO के एग्जाम से पहले, उसको थोड़ा सा आपको क्लैरिटी मिल जाए, आप भटकते ना रहो कि भाई इसने सही कहा है उसने सही कहा है, ठीक है। और जब मैं कहता हूं कि मान लीजिए दो जगह पे दो आंसर्स दे रखे हैं, तो मैं वो भी आपको उसमें प्रोवाइड करूंगा कि दो जगह पे जो दो आंसर्स दे रखे हैं वो क्यों दे रखे हैं, उसका रीजन क्या है। रीजन ये है, देखो फॉर एग्जाम्पल अगर आप टीएनयू के वेबसाइट पे जाओगे तो जो विंटर मेज का सीड रेट है वो सिर्फ 20 टू 30 परसेंट है। आप साउथ के कोई भी वेबसाइट पे जाओगे, रीजन क्या है, क्योंकि साउथ में ना जो टेम्परेचर गिरता है विंटर में वो कम गिरता है, क्योंकि टेम्परेचर कम गिरता है उनका वहां पर 20-30 परसेंट अगर वो ज्यादा सोइंग करेंगे, सीड रेट ज्यादा रखेंगे तो उनका काम हो जाएगा। अगर आप नॉर्थ इंडिया में आओगे तो टेम्परेचर बहुत कम गिर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अभी अगर आप आंध्र प्रदेश में जाओगे तो आपको जैकेट क्या, आप टी शर्ट पे लोग घूम रहे होंगे, कोई ठंड वंड उतना नहीं होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अभी लिटरली जैकेट पहन जैकेट या एटलीस्ट एक स्वेटर पहनने लायक ठंड हो गया है। तो यहां पर जो टेम्परेचर है ना ये बहुत ज्यादा गिर जाता है, जिसके वजह से हम ऑलमोस्ट 40 परसेंट तक का सीड रेट को इंक्रीज करते हैं in northern side of India. अब ये जनरली आपको सेमेस्टर में पढ़ाया जाएगा अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा, वरना जहां पर जनरल एग्रीकल्चर आप पढ़ते हो या मोस्टली कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए नहीं पढ़ाए जाते हैं, ठीक है।
ये सारी चीजें थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ाया जाता है जब आप Crop Production को थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ते हो, ठीक है। इनफैक्ट ये रीजन तो मैंने पेड क्लास में भी नहीं दिया है क्योंकि I know कि मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स में ऐसे कंफ्यूजिंग आते भी नहीं है, पर स्टिल आपको पता होना चाहिए अगर एग्जाम में आ गया तो क्या करेंगे, क्या ऑप्शन टिक करेंगे। आप बी और सी में से कोई सा भी ऑप्शन टिक कर सकते हो। अब क्या सही होगा वो एग्जामिनर के हाथ में होगा। मान लीजिए मैंने सी लगाया यहाँ पर, ठीक है, तो अगर एग्जामिनर ने सी सोचा होगा तो वो सी को ही आंसर मानेगा, अगर उसने बी सोचा होगा तो वो बी को ही आंसर मानेगा। उसमें और किसी भी तरह का चेंजेस जनरली आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। आ, बाकी बहुत सारी बातें कर ली है, हैं सर? गरीबों के लिए कोई क्लास है? मौर्य, जिसके पास विद्या है ना वो गरीब नहीं है, ठीक है ना, ओके, ऐसी बातें मत किया करो भाई। देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है, यूट्यूब पे सारे क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट चलते हैं, यहाँ पर आके क्लासेस अटेंड करो। और बाकी जो पेड क्लासेस हैं, जो लोग जो लोग अफोर्ड कर सकते हो आप लोग पेड क्लास में एनरोल कर सकते हो। कोई जबरदस्ती नहीं है कि आप आओ पेड क्लास में एनरोल करो, आप महापैक में एनरोल करो, आप क्रैश कोर्स में एनरोल करो, नहीं, ठीक है। बहुत मिनिमम फीस है, ठीक है। क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है 24 तारीख को, उसका फीस 1500 है। 25 अक्टूबर को टारगेट बैच स्टार्ट हुआ था, उसका फीस 2500 है, ठीक है। महापैक का फीस 6000 है। अगर आप तैयारी कर रहे हो, लंबा प्रिपरेशन कर रहे हो, तभी जो है आप एनरोल कीजिएगा, ठीक है। कल तक तो 80% था, आज मुझे पता नहीं 80% है भी या नहीं, ठीक है। सो आप लोग एनरोल कर सकते हो। अगर आप लोगों को एनरोल करना है तो adda247.com पे जाइए, ऑल कोर्सेस में एग्रीकल्चर कैटेगरी चूज कीजिए। यहाँ पर IBPS AFO या फिर जो भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, अगर यूपी कैटेट की कर रहे हो या फिर एमएससी एंट्रेंस की कर रहे हो, सारे कैटेगरी आपको यहाँ पर अवेलेबल होंगे। आपको सिंपली यहाँ पर चूज करना है। करने के बाद जैसे कि यहाँ पर आपका IBPS AFO का क्रैश कोर्स है जो 24 नवंबर से स्टार्ट होगा, और यहाँ पर अक्टूबर 25 का टारगेट बैच है। ये प्री प्लस मेंस है, ये ओनली मेंस है। इसमें आपको क्लास, टेस्ट सीरीज, ई बुक तीनों चीजें अवेलेबल होंगी, ठीक है। बाय नाउ पे जाइए, कोड यूज कर लीजिए यहाँ पर Y two nine one A, Y two nine one A apply कर लीजिए। हाँ, 80% ऑफ आज, आज मेरे ख्याल से इसका लास्ट डे होगा। 1499 का ये आ, आपका बैच है, आप लोग एनरोल कर सकते हो, ठीक है। So this is it guys, मिलते हैं फिर कल सुबह 10 बजे करंट अफेयर्स के क्लास में। Till then take care, bye bye, stay safe and don't forget to subscribe to Agriculture Adda247. Thank you so much.